दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अपने मोबाइल में पीडीएफ की साइज़ को रिड्यूस कैसे करें या फिर किसी भी पीडीएफ को compress kaise kare. तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। हम यहाँ पर एक ऐसे टूल के बारे में बात करने वाले हैं जिसका इस्तेमाल करके आप लोग भी अपने मोबाइल से सिर्फ दो मिनट के अंदर ही अपने किसी भी पीडीएफ फाइल का साइज रिड्यूस कर सकते हैं या फिर किसी भी पीडीएफ को compress कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको पूरा वीडियो ध्यान से देखना है। यहाँ पर आपको गूगल अपने फ़ोन में जो गूगल क्रोम है, क्रोम ब्राउजर, इसको ओपन करेंगे। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। नहीं भी आएगा तो आप यहाँ पर जो है गूगल आप यहाँ पर टाइप करेंगे और यहाँ पर इस तरीके से आएगा गूगल डॉट कॉम। अब इस पर इस वेबसाइट को ओपन कर लेंगे जो कि सर्च इंजन है। यहाँ पर हम टाइप करेंगे और यहाँ पर टाइप करेंगे क्या, हम स्मॉल पीडीएफ यहाँ पर टाइप करेंगे। जैसे हम यहाँ पर स्मॉल पीडीएफ टाइप करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा। स्मॉल पीडीएफ वाले पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक वेबसाइट गूगल में दिखाई देगी जिसका नाम है स्मॉल पीडीएफ डॉट कॉम। ठीक है, इस वेबसाइट में ज़्यादा कुछ आपको अंदर घुसने की जरूरत नहीं है। आपको यहीं पर आपको टूल पीडीएफ को compress करने का जो टूल है सबसे ऊपर ही दिखाई देगा। देखिए यहाँ लिखाई लिखा हुआ है compress पीडीएफ, इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर compress पीडीएफ टूल आ जाएगा। आपको डायरेक्टली क्या करना है, अपने फ़ोन से जो भी पीडीएफ डॉक्यूमेंट है उसको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। तो कंप्यूटर पर अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आप ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हैं, लेकिन अगर मोबाइल पर अगर आप इस वेबसाइट का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको सिंपली चूज फाइल पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पर तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें दो कैमरा और एक फाइल का ऑप्शन दिखाई देगा। फाइल वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। इसके बाद से आपके सामने कुछ इस तरीके का आइकॉन दिखाई देगा। ऊपर ध्यान से देखिएगा तो अलग-अलग तरह का यहाँ पर आइकॉन दिया गया है। यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट का आइकॉन दिया गया है। आप डॉक्यूमेंट वाले पे क्लिक करेंगे तो जितनी भी पीडीएफ फाइल है वो आपके फ़ोन में वो सब सामने यहाँ पर दिखाई देगा। और जो सबसे लेटेस्ट पीडीएफ फाइल होगी, जैसे कि जो आज का पीडीएफ फाइल है वो यहाँ पर सबसे टॉप पर दिखाई देगा। तो यहाँ पर देखिए इक्कीस नवंबर का जो पीडीएफ फाइल है वो यहाँ पर दिखाई दे रहा है। मैं इस पर क्लिक करूँगा। ऐसे क्लिक करने पर ये सामने जो पीडीएफ फाइल है वो यहाँ पर इस टूल पर अपलोड होगी और यहाँ पर कुछ प्रोसेसेस होगा, जो भी पीडीएफ को compress करने का जो प्रोसेस होता है वो यहाँ पर चालू हो जाएगा। यहाँ पर जो पीडीएफ का आइकॉन वगैरह है प्रीव्यू देख सकते हैं, यहाँ पर जो नाम है वो भी देख सकते हैं। और यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर ये बोल रहा है कि ग्यारह परसेंट जो है यहाँ पर सक्सेस हो रहा है। अब आपको क्या करना है, आपको ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। ऑटोमेटिक ये जो पीडीएफ का जो टूल है उसने आप, आपके जो पीडीएफ है उसका जो साइज है उसको कर दिया है, इसने डिस्क्रीज कर दिया है। आप चाहो तो यहाँ पर जो पीडीएफ का नाम है उसको भी आप चेंज कर सकते हो। अब यहाँ पर जब आपके पीडीएफ का साइज यहाँ पर डिस्क्रीज हो जाए यानी कि compress हो जाए तो आप इसको सिंपली यहाँ पर डाउनलोड बटन पे क्लिक करोगे। डाउनलोड बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप इसको जो भी आपके जो मोबाइल में पीडीएफ व्यूअर है उस पर आप क्लिक करोगे तो ये आपके सामने ओपन हो जाएगा। आप इस पीडीएफ की फाइल को आप कहीं पर भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पर मतलब जो मैं आपको पीडीएफ compress करने का तरीका बताया हूँ, इसको आप लोग को ये मतलब बहुत ही आसान है, सिर्फ आपको अपलोड करना है और जो भी सूटेबल साइज होगा वो आपको यहाँ पर compress होकर सामने आ जाएगा। इस तरह के वीडियो के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक जरूर करें।